इस वीडियो में दी गई जानकारी ओनली फॉर एजुकेशनल पर्पस है। ये नोटबुक और विकिपीडिया से ली गई है। कृपया कुछ भी मेडिसिन और ट्रीटमेंट लेने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर लें। कुछ मेडिसिन और ट्रीटमेंट ना लीजिए, ये जानलेवा भी हो सकता है। Thanks by team MD Tube.
नमस्कार दोस्तों, welcome friends, M T Medi Tube में फिर एक बार आप सबका स्वागत है। आज review करने वाले हैं XL 90 Syrup के बारे में। आज जानेंगे इसके अंदर कंटेंट सॉल्ट क्या है, वो किन किन कामों में यूजेस लिया जाता है, इसके यूजेस सबसे ज़्यादा डॉक्टर क्यों लेते हैं, इस बीमारी को ठीक करने के लिए लिया जाता है, इसके यूज करने के बाद साइड इफेक्ट क्या रह सकता है, इसको कितना दिन यूज करना चाहिए, प्रेगनेंसी में सेफ है कि नहीं है, इसके डोज कितना होना चाहिए, सब कुछ पूरी डिटेल्स में जानेंगे। पूरी वीडियो के साथ बने रहिए, पूरी जानकारी लीजिए, क्योंकि आधा अधूरा जानकारी जानलेवा भी हो सकता है। चलिए one step learn of advance medical knowledge की तरफ बढ़ा जाए। D W D pharmaceutical company द्वारा बनाए जाने वाला XL 90 Syrup के प्राइस हो सकता है एक सौ दस रुपया, जो कि टाइम के साथ साथ अपडेट हो सकता है। ये सौ एम एल के पैकेजिंग के प्राइस है। XL 90 Syrup के अंदर कंटेंट सॉल्ट मौजूद है, क्लोरफेनिरामाइन मैलेट जो कि टू एम जी के स्ट्रेंथ में मिलाया जाता है पर फाइव एम एल में, डेक्सामेथोर्फन टेन एम जी के स्ट्रेंथ में मिलाया जाता है पर फाइव एम एल में, और फेनिलएफ्रिन जो कि फाइव एम जी का स्ट्रेंथ में मिलाया जाता है पर फाइव एम एल में। इन तीनों कंटेंट्स मिलके बहुत ज़्यादा मदद करता है विभिन्न प्रकार की बीमारी को ठीक करने के लिए, जैसे कि सर्दी जुकाम हो गया हो उस टाइम इस सिरप का यूजेस लिया जाता है, जिससे बहुत अच्छा फ़ायदा देखा जा सकता है। सबसे ज़्यादा यूजेस लिया जाता है Dry cough यानी सूखी वाला खांसी जो होता है उसको ठीक करने के लिए बहुत ज़्यादा मदद होता है। कभी-कभी ब्रोंकाइटिस के चलते डॉक्टर इसको प्रयोग लेते हैं ब्रोंकाइटिस को ठीक करने के लिए। और थ्रोट इरिटेशन हो रहा हो यानी गले में हिचकिच हो रहा हो, कुछ निगलने के लिए भी प्रॉब्लम होता है, कुछ बोलने के लिए भी प्रॉब्लम होता है, बहुत ज़्यादा खांसी आते हैं, उस सिचुएशन में इस सिरप का बहुत ज़्यादा यूजेस लिया जाता है, जिससे बहुत अच्छा रिजल्ट देखा जा सकता है। ये सिरप ठीक कर सकता है उस प्रॉब्लम को। वाटर या यानी आंखों से पानी बहना, रानी नोज़ यानी नाक से पानी बहना, बार बार छींके आना, इस सभी प्रॉब्लम को ठीक कर सकता है ये सिरप। एलर्जिक रिएक्शन से कुछ भी, अ, खांसी हो रहा हो या थ्रोट इरिटेशन हो रहा हो, उस सिचुएशन से भी मुक्ति दिलाता है ये सिरप। ये मुख्यतः यूज मैंने बताया, दूसरे प्रकार के भी यूज हो सकता है जो डॉक्टर उनके एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग लेते हैं। दोस्तों इसको ज़्यादा मात्रा में मत लीजिएगा और ख़ुद से मत लीजिएगा, ये बहुत ही हानिकारक साबित हो सकता है। साइड इफेक्ट भरी सिरप रह सकता है, डॉक्टर जांचने के बाद ही आपको प्रिस्क्राइब करते हैं ये सिरप। इसको साइड इफेक्ट्स में से जैसे कि डिजीनेस और हेडेक रह सकता है, स्किन में कुछ रैशेस आ सकता है, पाल्पिटेशन हो सकता है, हार्ट रेट थोड़ा सा फास्ट हो सकता है, लॉस ऑफ एपिटाइट हो सकता है और वॉमिटिंग और नाजुआ जैसी टेंडेंसी रह सकता है। जब भी सिरप में कोई अनडिजायरेबल साइड इफेक्ट मिला, मेडिसिन को तुरंत बंद करके डॉक्टर से मिलिए, जो कि आपको बेहतर ट्रीटमेंट दे सके, सिरप चेंज करके या डोज एडजस्ट करके।
दोस्तों, इसको प्रेगनेंसी में यूज नहीं किया जा सकता है। इसको ज़्यादा मात्रा में मत लीजिएगा, जब ज़्यादा ज़रूरत हो तो डॉक्टर दे सकते हैं, डॉक्टर के कंसल्ट के बिना ना देना। ब्रेस्ट फीडिंग मदर में भी डॉक्टर के कंसल्ट के बिना ना देना। ड्राइविंग करते दौरान और ऊंचाई में काम करते दौरान ना लेना। इसको लेने के बाद स्लीपीनेस जैसी प्रॉब्लम हो सकता है। इनके कंटेंट से जो कोई भी पहले एलर्जिक रह चुका हो वो ना लीजिएगा, उसको जानलेवा प्रॉब्लम भी हो सकता है। किडनी और लीवर प्रॉब्लम में डॉक्टर के सलाह के साथ दिया जा सकता है और जिनके सीवियर हार्ट प्रॉब्लम हो, हार्ट फेलियर जैसी समस्या हो, उनमें दिया नहीं जा सकता। खुद से ना यूज कीजिए, डॉक्टर के सलाह से ही यूज कीजिए। इसको लेने के कुछ डोज रूल्स है जो कि मैं हर वीडियो में बताता हूँ। डोज रोगी का एज तथा रोग का सीवियरिटी देख के निर्धारण होता है। फिर भी जो नॉर्मल रिकमेंडेड डोज है ये एडल्ट को ही दिया जाता है, ये बच्चों में ना यूज कीजिए। एक एडल्ट व्यक्ति को सीवियरिटी देख के पाँच एम एल से लगाकर सात एम एल तक, दो बार से लगाकर तीन बार तक डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है। ये रोग के गंभीरता कितना है उतना देख के पाँच से लगाकर सात दिन तक डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है। खुद से इतना दिन ना लीजिए, डॉक्टर के सलाह से ही लीजिए। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, इतना ही इन्फॉर्मेशन देना था। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा आगे ऐसे ही वीडियो पाने के लिए। मिलेंगे अगले वीडियो पर, तब तक के लिए सुरक्षित रहिए, अच्छे रहिए, धन्यवाद।